कलवल जिले के SPS स्कूल में 25 स्कूलों के साथ मिलकर 500 बच्चों के द्वारा बड़े स्तर पर ओपन टैलेंट हंट का रंगारम कारेकरम किया जाएगा इस अबसर पर मुख्यातीती के रूप में नगरादेश विजा के द्वारा प्रथम रित्य त्रित्य शेणी में आने वाले बच्चों को SPS इंटरनेशनल स्कूल के द्वारा बच्चों को प्रत्साहिद भी किया जाएगा आउटर बच्चों के लिए भी ओपन सिस्टम से कुछ करता रहता है जैसा कि पहले हमने देखा होगा आप समने कि हमने पूरे पलवल और फर्दवाज जिले के काफी सी वेसी के स्कूलों को बुला कर खेल प्रत्य शेण किया था उसी तरह से छोटे-छोटे बच्चों की प इसमें मुख्यतिती रहेंगी और जो बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे अलग-अलग चेत्रों में चाहे उनका परसनल टेलेंट हो या ग्रुप में टेलेंट हो या गाने का क्ले को उसका क्ले मिट्टी से जो कुछ मों कुछ बनाते हैं बच्चे और बेबी सो जैसे दो स कि चार साल के बच्चों के लिए बेबी सो जो छोटे बच्चे हैं अपने बच्चों को भी लाकर वो बेरेंट सिंगो यहां करेंगे तो उनको सभी को जो फस्ट, सेकेंड थर्ड आएंगे और उनको सम्मानिद किया जाएगा बच्छों को और जो बाकी बच्चे जितने भी 500 कि लगवग उमीद है कि पार्टिसिपेंट्स यहां है ओनलाइन भी आये हैं रिजिस्टेशन और बाइस्कूल भी थ्रो स्कूल भी यहां पहुंचे हैं लगवग 500 प्लस बच्चे तो लगवग मात पास रिजिस्टर हो चुके हैं जो इसमें भाग ले रहे हैं और उनके पेर नेशनल स्कूल के थरो यह निवेदन या एक लगातार प्रियास भी रहेगा आपने मन में कि चाहे खेल का छेत्र तो हम लगातार डिसाइड कर ही चुके हैं कि हर साल करेंगे छोटे बच्चों का भी रखेंगे और एक कल्चरल एक्टिविटीज पर भी एक नेक्स्ट इयर में हमें एक ऐसा प्रोग्राम डठेंगे जहां जैसे कॉलिजिज में यूथ मस्टिवल वगरा होता है तो सभी स्कूलों को यह नहीं के बल हमारा ही स्कूल हो भार के सभी स्कूलों को मिलाकर एक बड़ा आयोजन हो इसमें जो बच्चे टेलेंटेड हैं कल्चरल एक्टिव में कुछ अच्छा कर सकते हैं तो उन्हें आगे लाने का प्रियास किया जाएगा